नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल कुमार आप सभी का FliQi परिवार में हार्दिक स्वागत करता हूं, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। सभी दोस्त फटाफट से जुड़ जाइए क्योंकि अपन क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए, ठीक है मेरे भाई। हाँ भूपेंद्र राम राम भाई, राम राम। राहुल गेमर राम राम, राम राम। Sawar Gujar good morning, good morning भाई, सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। सभी लोग वीडियो को शेयर करते रहे अपने दोस्तों के पास, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग अपने साथ जुड़ेंगे उतना ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ये बात तो आप अच्छे से जानते हैं। तो अपन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास वीडियो भेजना है। और एक सबसे अच्छी बात कि ये दौर जो है वो सुख शांति वाला है, तो सुख शांति का हम फ़ायदा पढ़ के उठाएंगे, ऐसे नहीं कि इधर उधर जुगाड़ ताम झाम करके उठाएं, ठीक है मेरे भाई। तो आप लोगों को मेरे साथ जुड़ना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास। Ruhi Arya good morning, good morning. Saroj good morning, good morning भाई। ऐसे सभी लोग शेयर करते रहे सभी, है ना। Om Prakash Gujar good morning, good morning. सारे दोस्तों के पास होना चाहिए, सारे लोग हमारे साथ जुड़ने चाहिए। आपके चिर परिचित जो हैं, आपके शुभ चिंतक जो हैं, वो सारे लोग आपके साथ जुड़ने चाहिए, क्योंकि आज अपन बहुत ही बेहतरीन टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं और वो है गगनयान। स्पेस टेक के अंदर सबसे बड़ा विनोद कुमार जोशी, जय हिंद सर, जय हिंद भाई। प्रियंका फेनिन good morning, good morning ma'am. हाँ भाई, सभी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से। तो स्पेस टेक के अंदर आज अपन जो चर्चा रहेगी वो रहेगी गगनयान को लेके, ठीक है मेरे भाई, कि आज की जो चर्चा है वो गगनयान है। तो जैसे कि आपको दिख रहा है कि गगनयान का अंतरिक्ष में एक आदमी जाता हुआ आपको दिख रहा है, बस यही गगनयान है। इस चीज़ को बस इतना सा ध्यान रखें कि अंतरिक्ष में आदमी को भेजना ही गगनयान है। कि भारत का जो मिशन है गगनयान, वो इस क्लियर नहीं आ रही है। बहुत मजा। Rohit Chaudhary good morning, Gurudev good morning. एक बार देख लेते हैं टेक्निकल थोड़ा सा, कोई बड़ी बात नहीं है। आप लोग बता दिया करें, कमेंट कर दिया करें कि ये चीज़ इस तरीके से हो रही है, ठीक है मेरे भाई। अच्छा, अब सुनना ध्यान से मेरी बात कि गगनयान का जो डायरेक्टली उद्देश्य है वो यही है कि अंतरिक्ष में किसी आदमी को भेजना ही गगनयान है। अब सर बात यह आ रही है कि अंतरिक्ष में जाने की क्या जरूरत है, धरती पे रह लेते हम, अभी भी हम पृथ्वी पर है ना। हाँ राम राम भाई, राम राम। प्रोग्राम ठीक है मेरे भाई, इस चीज को ध्यान रखना। तो अंतरिक्ष में किसी आदमी को भेजना ही गगनयान है। तो हमें जरूरत क्या पड़ी कि जब पृथ्वी पर इतने लोग रह रहे हैं, पृथ्वी पर इतने सारे लोग रह रहे हैं, तो अंतरिक्ष में जाने की क्या जरूरत है। देखो कोई ऐसी विपदा आ जाए, जैसा अभी कोरोना वायरस आ गया, अब तुम सबकी हवा निकल टाइट हो रही है कि साहब मर जाएंगे मर जाएंगे। अब हमारे पास ताम झाम होते तो अंतरिक्ष में चले जाते और फिर जब खत्म होता तब वापस आ जाते, है ना, यही तो चीज़ है। अच्छा, अंतरिक्ष में जाने का जो उद्देश्य इसलिए रखा गया कि अंतरिक्ष में हम इसलिए भेजेंगे कि विपरीत परिस्थितियों में या कभी ऐसी परिस्थितियों में भी हम अंतरिक्ष में रह सकें।
तो सर अंतरिक्ष में कौन कौन गया है, पहले उसको लेके बात करें। तो अंतरिक्ष में रसिया भी जा चुका है, अमेरिका भी जा चुका है, चाइना भी जा चुका है, और अभी तक तीन ही कंट्री गए हैं। चौथा कंट्री जो जाएगा वो भारत ही जाएगा, ये कंफर्म है यार, मुझे भारत पे भरोसा है, इसरो पे भरोसा है, वो भेज देगा। अब बात ये आती है कि राकेश शर्मा जो कि जिसका नाम सुना होगा आपने, प्रथम अंतरिक्ष यात्री जो रहे थे वो रसिया से गए थे। कल्पना चावला जो अमेरिका से गई थी, और सुनीता विलियम जिसका नाम सुना होगा, 196 डेज स्पेस के अंदर गुजारे थे, वो भी कहाँ से थी मेरे भाई? भारत की थी, लेकिन भेजी कहाँ से गई थी? नासा के द्वारा। नासा जो स्पेस एजेंसी है वो अमेरिका की है। गुड मॉर्निंग भाई Sudhi Arya, good morning Bhupendra, Ram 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 Ram, Kavita Chaudhary good morning भाई, सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। सभी लोग शेयर करते रहे ना वीडियो को, अपने सारे दोस्तों के पास वीडियो पहुंच जाना चाहिए। बहुत सिस्टमेटिक तरीके से चर्चा अपन करेंगे। चलो, तो बात इतनी सी है कि अंतरिक्ष में आदमी को भेजना ही गगनयान का उद्देश्य है। अब भारत भी विचार कर रहा है कि मैं भी अंतरिक्ष में जाऊं, कि मैं भी अंतरिक्ष में जाना चाहता हूं, कि यार मैं भी अंतरिक्ष में पहुंचूं। तो उसके लिए भारत ने एक प्रयास किया जिसे हमने नाम दिया गगनयान, भारत का अंतरिक्ष में मानव मिशन, गगनयान। ध्यान सुनना डियर, गगनयान की बात मैं कर रहा हूं, और गगनयान जो है भारत का, भारत का अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में मानव मिशन। गगनयान का मतलब क्या है कि भारत का अंतरिक्ष में मानव मिशन जो है, कि भारत जो अंतरिक्ष में मानव मिशन भेजेगा उसका नाम ही क्या है मेरे भाई? गगनयान है। इस बात को ध्यान रखना। नमस्कार विष्णु गुजर भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को नमस्कार। The Rahul gamer good morning. ठीक है मेरे भाई, तो भारत का जो अंतरिक्ष में जो मानव को मिशन लेके जा रहा है उसे हमने क्या नाम दे दिया? गगनयान। अब आगे की बात सुनना, गगनयान को लेके चर्चा सबसे पहले 2006 में हुई। इसरो ने एक मॉडल तैयार किया और उसे भारत सरकार के समक्ष पेश किया कि साहब हम ऐसा करना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले जो इसको लेके चर्चा हुई वो कब हुई? 2006 में। लेकिन ये एक चर्चा में थी और इसके बाद इस पर ध्यान नहीं दिया गया, चर्चा पे ध्यान दिया नहीं गया। 2008 में, कितने साल बाद, 2008 में इस पर एक प्लान तैयार किया गया। 2008 में एक प्लान तैयार किया गया कि साहब ऐसे ऐसे अपन करेंगे। और जैसे ही 2008 के बाद इसका एक खर्चे का अनुमान था कि इस मिशन में 12,400 करोड़ रुपए के आसपास खर्च होगा, कि इतना पैसा खर्च होगा। तो 2009 में जो 2009 में इसरो को जो फंडिंग मिली वो 5000 करोड़ के आसपास की जो फंडिंग थी वो इसरो को मिल गई। लेकिन इसको एक प्रॉपर ढंग से ध्यान नहीं दिया गया और इस बात को ध्यान ही नहीं दिया गया कि ऐसा भी हम कर लेंगे, बिल्कुल एकदम नेग्लेक्ट कर रखा था। लेकिन 2012 में फिर इस पे एक बार फिर चर्चा हुई, 2012 में चर्चा हुई डियर, और इसके बाद इस पे जो चर्चा हुई ना, डायरेक्टली जो चर्चा हुई वो हुई 15 अगस्त 2018। 15 अगस्त 2018 की बात है और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले पे, लाल किला है ना, लाल किला, इस लाल किले पे स्पीच देते हुए ये कहा कि भारत कहाँ जाएगा? अंतरिक्ष में जाएगा। भारत की बेटा या बेटी अब अंतरिक्ष में जाएगा और जिसको ले जाने वाला मिशन होगा, जिसको पूर्णतः कंप्लीट करने वाला होगा, वही कौन होगा मेरे भाई? भारत होगा। जो भी होगा सब कुछ कौन करेगा मेरे भाई? भारत करेगा। Divyanshu Bagotiya good morning, good morning भाई, सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। शेयर करना है भैया ना, शेयर करना है भाई, सबको शेयर करना है। चेतन चौहान सबको शेयर करना है भैया ना। तो जब कही गई थी, तो जब नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत का बेटी या बेटा इनमें से कोई भी जाए, चाहे बेटी जाए चाहे बेटा जाए, वो एक दिन अंतरिक्ष में जाएगा, और इसकी स्वयं की पूरी जिम्मेदारी इसरो को दी गई। किसको दी गई? इसरो को, कि इसरो ही इस पूरे को मैनेजमेंट करेगा। और उस दिन ये कहा गया कि ये जो मिशन है गगनयान जो है, ये 2022 में छोड़ा जाएगा, क्योंकि उस समय के सिवान जो थे, इसरो के जो चेयरमैन थे, उनसे पूछा गया तो उन्होंने सीधा सीधा कहा कि सर अभी इसरो का कार्य व्यस्ततापूर्ण है और हम इस पर जो चर्चा करेंगे। ठीक है मेरे भाई, इस बात को आप ध्यान, sir good morning, good morning. तो एक बात को आप बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखना कि उस समय इसरो ने कहा कि अभी हमारे पास बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, क्योंकि उस समय चंद्रयान सेकंड भी हमें भेजना था और हमारी इसरो की व्यस्तता के कारण इस मिशन को ये कहा गया कि 2022 में प्रक्षेपित किया जाएगा, इससे पहले इसे प्रक्षेपित नहीं करेंगे। लेकिन यह मिशन एक बहुत बड़ा मिशन है भारत के लिए और विश्व के लिए भी ये बहुत बड़ा बात है, क्योंकि अंतरिक्ष में यदि भारत किसी इंसान को भेजता है तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा, क्योंकि आज तक भेजने से किसी बहुत सारे कंट्री हैं जिन्होंने एक दो बार ट्राई भी किया, जैसे किसी ने जानवर को पहले भेजा फिर इंसान को बाद में भेजा, लेकिन भारत के मिशन में सबसे अच्छी बात जो है वो ये है कि भारत किसी एनिमल पर ट्राई नहीं करेगा, भारत जो है इंसान को ही भेजेगा, एनिमल ट्राई नहीं किएगा, बिल्कुल नहीं करेगा, बिल्कुल। ठीक है मेरे भाई, आगे की बात करते हैं। इसके लिए और क्या-क्या चीज़ें भारत ने लेस की और इस मिशन को भेजने के लिए, देखो मैं आपको क्लियरली बता दूं, ये मिशन जाएगा, इस भे-, इसको भेजने के लिए भारत ने किस रॉकेट का प्रयोग करेगा। इसको भेजने के लिए डियर भारत जो प्रयोग करेगा वो एक सबसे अच्छा रॉकेट है G S L V mark third. G S L V mark third जो है, मैंने कहा ये बाहुबली रॉकेट है या ये भारत का फैट बॉय है, सबसे हैवी रॉकेट है और सबसे ज़्यादा वजन उठाने की ये क्षमता रखता है। मैंने आपसे कहा था कि जितना नीचे कम ऊंचाई पर रहेगा उतना ज़्यादा वजन उठा के ले जाएगा। अब हम जो अंतरिक्ष में यात्री जो भेज रहे हैं उनका अनुमान ये लगाया जा रहा है कि 300 से जो 400 किलोमीटर की जो ऑर्बिट है, इस ऑर्बिट में इनको छोड़ेंगे। ये जो कक्षा है 300 से 400 किलोमीटर वाली कक्षा, इसमें ये अंतरिक्ष यात्रियों को हम रखेंगे और अंतरिक्ष यात्री इसमें सर्वाइव करेंगे। हम ये देखना चाहते हैं कि जो अंतरिक्ष यात्री यहाँ रहेंगे उनकी बॉडी पर क्या-क्या मूवमेंट हो रहे हैं, उनकी बॉडी में क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं, ऐसी चीजों को हम लेके बात करना चाह रहे हैं। इस बात का ध्यान रखना। ना इलाज है ना दवाई, ए इश्क देख तेरे बराबर की बीमारी आई। और बिल्कुल सही बात है, कोरोना तो ऐसी बीमारी है। तो राहुल गेमर, राहुल सर आप राजकुमार मीना की बात कर रहे हैं। हाँ भाई, good morning, good morning. Mic volume यार आप अपना वो भी तो बढ़ा सकते हैं ना बेटा, आप अपने मोबाइल का वॉल्यूम बढ़ा लें, है ना बेटो। देखो इस ऑर्बिट में छोड़ेंगे। अच्छा रॉकेट कौन सा होगा? G S L V mark third. बात है जाएगा कब? 2022 में, ये कंफर्म हो चुका कि इस समय जाएगा, तो ये बात तो आपको ध्यान रखनी है। और G S L V mark third का प्रयोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इस मिशन का जो वजन है 8 टन के आसपास हो जाएगा। <clears throat> राउंड फिगर में इसका जो वजन है पूरे गगनयान का वो 8 टन के आसपास हो जाएगा, प्रक्षेपण लॉन्चिंग पैड को मिला के या दोनों को मिला के 8 टन के आसपास हो जाएगा। भाई प्रदुमन गुड मॉर्निंग, सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। बड़े ध्यान से स्क्रीन पे ध्यान रखें, शेयर करते रहे, बड़े ध्यान से सुने, बहुत अच्छे समझाऊंगा गगनयान भाई। ये सारी चीजें बेसिक हो गई। अब ये जाने का, अच्छा इसका जो निर्देशन कर रहे हैं, इसको जो संभाल रही है वो कौन है? We are, we are Lalithambika, Tambika, Lalithambika एक महिला है जिनका नाम है वी आर ललितांबिका. ध्यान रखना वी आर ललितांबिका जो है अभी वर्तमान में इसरो में साइंटिस्ट हैं और इन्हीं के ऊपर इसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी। Magesh good morning, Pradyuman Kumar good morning भाई, चेतन सभी को गुड मॉर्निंग, शेयर करते हैं। जो वी आर ललितांबिका जो है ये हमारे गगनयान को डायरेक्ट कर रही है, मतलब इसका जो निर्देशन है वी आर ललितांबिका के निर्देशन में है और इसको भेजा जाएगा। आज इसकी भारत ने क्या-क्या तैयारी पूरी कर ली है, इस बात को लेके अपन चर्चा करेंगे। ये बेसिक बात थी जो ऐसे ऐसे कर रहे हैं। अभी हम ये बात करेंगे कि भारत ने इसको कैसे कैसे तैयार किया है कि मैं इसके अंदर ये चीज रखूंगा और इसके अंदर ये चीज रखूंगा, कैसे मैं इसको ट्रायल करूंगा। देखो, गगनयान के लिए तीन ट्रायल होंगे, दो ट्रायल होंगे, एक मिशन होगा। दो ट्रायल होंगे, उन दोनों ट्रायलों में इंसान को नहीं भेजा जाएगा। तीसरे ट्रायल में इंसान को भेजा जाएगा। इस बात को आप अच्छे से ध्यान रखना। गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग, है ना। तो तीसरा जो मिस, तीसरा जो होगा उसमें ही भेजेंगे। दो में तो अनह्यूमन को भेजा जाएगा, बिना मानव के, उसमें कोई इंसान नहीं रहेगा उसमें। उसके लिए भारत ने क्या किया है उसको समझे। देखो, इसमें आपको दिख रहा है पहली जो फ्लाइट होगी फर्स्ट अनमेंड फ्लाइट होगी, इसमें कोई भी इंसान नहीं रहेगा। इसमें एक ही मॉडल रहेगा, वो रहेगा सर्विस मॉडल। अभी सिर्फ इतना सा ध्यान रखें, सर्विस मॉडल, क्रू मॉडल इसके अंदर नहीं रहेगा। इस बात को बस इतना सा ध्यान रखें कि इसमें क्रू मॉडल नहीं होगा और इसमें भी क्रू मॉडल नहीं होगा, इन दोनों में बस सर्विस मॉडल होगा। इस बात को आप ध्यान रखना। अब कोरोना के कारण थोड़ा डिले विले हो जाता है, वो अलग बात है, ठीक है। इसकी डेट थी कि इसकी डेट थी कि 20 दिसंबर 2020 और इसकी डेट है 21 जुलाई 2021। अब कोरोना चल रहा है, ये एक अलग बात है कि चीजें परिवर्तित हो जाएं, वो एक, एक चीज अलग है, ठीक है मेरे भाई। और तीसरा जो होगा, तीसरी जो फ्लाइट होगी हमारा, तीसरी जो उड़ान होगी, इसके अंदर कौन होगा मेरे भाई? मानव होगा। ये दोनों तो क्या रहेंगे? मानव रहित। ये दोनों तो क्या रहेंगे बेटा? ये भी मानव रहित है और ये भी जो है ये भी मानव रहित है। तो सर इसके लिए क्या करेंगे हम? इन दोनों में जो क्रू मॉडल को अभी रहने देता हूं मैं, क्रू मॉडल भी समझेंगे कि क्रू मॉडल क्या है, अभी उसको अपन रहने देते हैं, उसकी कोई बात नहीं है। सर आप मेरी बात का रिप्लाई नहीं दे रहे हैं प्लीज सर। हाँ भाई, क्या कह रहे हो आप, क्या कह रहे हो भाई, आप क्या कहना चाह रहे हो, मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा, ढंग से कहें बेटा। हाँ भाई, शेयर करना है दोस्तों के पास, है ना, ज्यादा से ज्यादा। तो दोनों ये मानव रहित होंगे, तीसरा जो है इसमें मानव जाएगा। तो इन मानव रहित के लिए भारत ने क्या काम किया है इसको समझें। तो बेटा इनके लिए भारत ने क्या काम किया है, आपने नाम सुना होगा व्योम मित्रा, आपने नाम सुना होगा व्योम मित्रा, आपने नाम तो सुना ही होगा व्योम मित्रा। व्योम मित्रा क्या है इसके बारे में जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि व्योम मित्रा क्या है। बेटा अनमेड जिसमें इंसान नहीं जाएगा उसकी मैं बात कर रहा हूं। तो व्योम मित्रा क्या है, एक महिला रोबोट है। ध्यान से सुना बेटू कि व्योम मित्रा जो है एक महिला है, महिला।
महिला क्या है? रोबोट है, महिला रोबोट है। व्योम मित्रा एक महिला रोबोट है। तो पहली बात तो महिला है और दूसरा ही रोबोट है, इंसान की तरह ही कार्य करेगी बिल्कुल। ये इसरो ने ही बनाया है इसको, इंसान की तरह बिल्कुल एकदम से जैसे इंसान बोलता है वैसे ही ये बोलेगा। इस व्योम मित्रा को दो लैंग्वेज का ज्ञान है कि दो लैंग्वेज में बात करेगा। एक तो ये बात करेगा हिंदी में और एक बात करेगा ये इंग्लिश में। दो ही सब्जेक्ट इसको आते हैं, एक हिंदी आती है आप एक इसको इंग्लिश आती है। Science Tech की बात इसको अपन नहीं कर सकते कि साहब इसको Science Tech भी आता है कि नहीं आता है। संदीप कौर भाई सभी को शेयर करना है, अरे यार देख आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और ज़्यादा मज़ा आएगा। तो व्योम मित्रा क्या है, एक रोबोट है जो इंसान की तरह है, जिसके पैर नहीं है, पहले ही कह रहा हूँ जिसके पैर नहीं है, और उसको दो लैंग्वेज आती है, एक हिंदी और एक इंग्लिश। इसका जब हम ट्रायल करेंगे, परीक्षण किसका करेंगे, इसी का करेंगे, जो इसी को भेजेंगे पहले अंतरिक्ष में कि आप जाओ। आज तक जितने भी कंट्री थे उन्होंने एनिमल पे ट्राई किया, जैसे किसी ने कुत्ते को भेज दिया, किसी ने बिल्ली को भेज दिया। हम जो है सीधे ही व्योम मित्रा को ही भेजेंगे। ये व्योम मित्रा जाएगा और इसी पे हम परीक्षण करेंगे, ये हमें वहाँ के बारे में सारी चीज़ें बता देगा। ये बताएगा कि साहब वहाँ पर इतना रेडिएशन है, इतनी, अगर किसी में कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी एडेप्टेशन होता है इन्वायरमेंट को लेके, न्यूट्रिशन संबंधित जो भी कुछ फेरबदल होगा, तो उसके बारे में भी ये हमें बहुत अच्छे तरीके से इंफॉर्मेशन दे देगा कि साहब ये परिवर्तन हो रहा है, आप ज़रा देख लीजिए। तो व्योम मित्रा जो है अनमेंड है, इसको भेजा जाएगा ट्रायल के रूप में, और ये इसका टेस्ट हम कर चुके हैं, व्योम मित्रा का टेस्ट हम कर चुके हैं, इसकी बात हो चुकी है। व्योम मित्रा तो इसका 22 अक्टूबर को ये डेवलप कर लिया था 2020 में। अभी कोरोना के कारण सारी चीज़ें प्रभावित हो रही हैं, आप लोग सभी जानते हैं कि कोरोना के कारण ये व्योम मित्रा बना चुके हैं और इसके कारण ये सारी चीज़ें प्रभावित हो रही हैं। जैसे ही कोरोना खत्म होगा तो सारी चीज़ें बदल जाएंगी। हाँ भाई, शेयर करना है सभी को। Good morning, good morning mister Mahavir, Sandeep, Indian army, Vijay Kumawat. Share भी तो करना है यार, अपने दोस्तों को शेयर नहीं करेंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा, वो वाली बात है। अच्छा, व्योम मित्रा ये भी बात हो गई, इसको ये सारी चीज़ें आती हैं और बिल्कुल सब कुछ ऐसे वहाँ जो भी परिवर्तन होगा उन सारे परिवर्तनों को यहाँ बता देगा, ये इसरो को बता देगा कि ये टेम्परेचर ऐसे रहना है, ऐसे रहना है, सारी बातें यहाँ बता। ठीक है मेरे भाई, ये व्योम मित्रा। चलो अब बात ये आती है कि अंतरिक्ष में जब लोग गए तो भारत के सामने चुनौती क्या थी, भारत के पास सामने चुनौती क्या थी कि साहब हम अंतरिक्ष में तो चले जाएंगे लेकिन हमारे सामने समस्या क्या है, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि हमारे सामने समस्या क्या होगी। तो आपने देखो एक अलग से बताता हूँ, आपने नासा का नाम सुना होगा। तो नासा जो है ये स्पेस एजेंसी है, किसकी है, यूएसए की। तो आपको पता है कि इसने कल्पना चावला को भेजा था।
कल्पना चावला को अंतरिक्ष में भेजने वाला कौन था मेरे भाई? नासा ही तो था, नासा ने भेजा थी, भारत मूल की, लेकिन कहाँ की थी? नासा। और मेरे भाई जिस विमान से गई थी उस विमान का नाम था कोलंबिया। क्या नाम था? कोलंबिया। आपको पता होना चाहिए, जब कल्पना चावला कोलंबिया विमान से वापस आ रही थी तो कल्पना चावला की मृत्यु हो गई। और बाद में उसके रहस्य जब सुलझाए गए तो सीधा सा एक रहस्य निकला, और रहस्य वो ये इतना सा था कि मैं बात करूं, ये स्पेस है और ये पृथ्वी है और बीच में क्या आएगा मेरे भाई? वायुमंडल। वायुमंडल बीच में आएगा। ये एक चुनौती है, इसके लिए भारत ने क्या किया है वो भी अपन देखेंगे। स्पेस से जब ये वायुमंडल में आई तो क्या हुआ कि स्पेस से जब कल्पना चावला का जो कोलंबिया है वो वायुमंडल के अंदर आया तो वायुमंडल में बेटा क्या है? धूल के कण है। वायुमंडल में क्या है? धूल के कण है। वायुमंडल में क्या है? गैस है। ये जब इसके वेग में थोड़ा बहुत परिवर्तन हुआ, तो वेग में परिवर्तन हुआ तो ये धूल के कण जो थे इनके कारण क्या हुआ मेरे भाई? घर्षण लग गया। इनके कारण घर्षण लग गया और घर्षण के कारण मेरे भाई क्या लग गई थी इसमें? आग लग गई थी। और कल्पना चावला का जो विमान था, जो कल्पना चावला जो थी, उसका क्या हो गया मेरे भाई? देहांत। इस बात को आप अच्छे से, तो एक चुनौती है आते समय वेग को मैनेज करना है, कैसे उसको मैनेज करेंगे, किस तरीके का एक प्रोजेक्ट रहेगा, कैसे इसको भेजेंगे, कैसे इसको उतारेंगे, कैसे वहाँ काम करेंगे, ये बहुत बड़ी बात है। कैसे कैसे चीज़ों को हम मैनेज करेंगे, इस चीज़ के बारे में बड़ा ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, आगे चलते हैं, पूरा एकदम सिस्टमेटिक डायग्रामेटिक दिखाता हूँ अभी आपको मैं। ये देखो गगनयान जो मिशन है, ध्यान सुनना, ये जो गगनयान मिशन है भाई, इस मिशन के अंदर दो मॉडल बनाए गए। एक आपको ये दिखाई दे रहा है, एक ये दिखाई दे रहा है, जैसे ये नंबर वन है और ये नंबर टू है। बड़े ध्यान से देखना भाई, बहुत अच्छे तरीके से। ये एक ऊपर मॉडल है, एक नीचे मॉडल है। ऊपर वाला जो मॉडल है वो क्रू मॉडल बोलते हैं, क्रू क्रू मॉडल, और ये नीचे वाला जो है इसको बोलते हैं सर्विस मॉडल। ये सर्विस मॉडल है। अब क्रू जो मॉडल है इसमें तो रखा जाएगा इंसान को, सुनना ध्यान से, किसको रखा जाएगा? इंसान को। भाई जो क्रू मॉडल जो है इसमें तो इंसान बैठेगा, जो जाएंगे वहां पर बैठे बैठे जाएंगे ऐसे, जैसे अपन बस के अंदर सीट में नहीं बैठ रहे थे, ऐसे उनको बैठ के भेजा जाएगा। और जो सर्विस मॉडल है ये इसको ऊर्जा वगैरह देने का काम करेगा, मतलब इसमें फ्यूल से संबंधित या इसको चलाने से रिलेटेड सारी प्रक्रिया कहाँ होगी? सर्विस मॉडल के अंदर। दोनों को इनबिल्ड किया जाएगा, ऐसे क्रू मॉडल ऊपर वाला और सर्विस मॉडल नीचे वाला, दोनों जुड़े हुए हैं मेरे भाई।
ऑर्बिटल मॉड्यूल हो गया, तीन एस्ट्रोनॉट्स होंगे, सात दिन स्पेस में रहेंगे। मतलब कितने आदमी जाएँगे भारत से? तीन। और कितने दिन तक रहेंगे वहाँ पर? सात दिन। वो आराम से वहाँ रहेंगे कि आराम से रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब crew module habitat for astronaut और service module do on orbiting service, मतलब इसको घुमाने में जो सहायता करेगा, मैंने कहा जैसे फ्यूल वगैरह जो उसको संभालने का जो कार्य करेगा वो कौन करेगा? सर्विस मॉड्यूल करेगा। लेकिन जो क्रू मॉड्यूल है उसके अंदर एस्ट्रोनेट रहेंगे, उनको एस्ट्रोनेट बोला जाता है, ठीक है। उनको एस्ट्रोनेट या व्योमनोट, भारत में एस्ट्रोनेट या व्योमनोट बोलते हैं, ये अलग बात है। और सोयूज जैसे रसिया वगैरह सोयूज वगैरह के नाम से जाने जाता है। ये ऑर्बिटल मॉड्यूल हो गया, इसके अंदर तीन एस्ट्रोनेट जाएँगे, कितने दिन स्पेस में रहेंगे? सात दिन। और इसके लिए Bharat human related launching vehicle या जीएसएलवी मार्क थर्ड का प्रयोग करेगा। <clears throat> ह्यूमन रिलेटेड लॉन्चिंग व्हीकल या जीएसएलवी मार्क थर्ड, आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको बताया कि भारत का सबसे अच्छा रॉकेट है जीएसएलवी मार्क थर्ड, ठीक है, या लॉन्चिंग व्हीकल या हेवी लॉन्चिंग व्हीकल जो भी है, आप इसको जो भी नाम चाहें दे सकते हैं। हाँ भाई, शेयर भी करना है अपने दोस्तों के पास, सारे दोस्तों के पास ये चीज़ होगी तभी तो मजा आएगा ना। आप लोग अब शेयर नहीं करेंगे तो मजा कैसे आएगा मेरे भाई। तो क्रू मॉडल और सर्विस मॉडल दोनों अलग अलग है। क्रू मॉडल में इंसान रहेगा, सर्विस मॉडल उसको ऑर्बिटल में जो जो भी सारे तामझाम है, जैसे ऊर्जा जैसे उसको चलाने से जैसे संबंधित वो सारे काम करेगा। ये गगनयान मिशन के फॉर्मेट बनाए और ये बाद में इन दोनों को सेट करके ये जो रखा हुआ है ये हमारा गगनयान हो गया। ये क्रू मॉडल, ये सर्विस मॉडल, जब दोनों जुड़ेंगे तो वो यहाँ पर रखे रहेंगे। देखो यहाँ पर दिख रहा है, ये ज़्यादा जूम इससे होगा नहीं, इससे ज़्यादा जूम हो नहीं सकता। ये यहाँ पर रखा हुआ है, ये ये वाला जो भाग है इसमें रखा हुआ है, ये क्रू मॉडल हो गया और ये इसके नीचे सर्विस मॉड्यूल हो गया। ये यहाँ से उठा के पूरा का पूरा इसके अंदर रख दिया। अब लेके कौन जाएगा? जीएसएलवी मार्क थर्ड, ये इसको अंतरिक्ष में लेके जाने का काम करेगा। ये बात यहाँ तक क्लियर हो जाती, कोई दिक्कत नहीं। आगे हम चलते हैं कि कैसे इसको लॉन्च किया जाएगा और कैसे इनको उतारा जाएगा। तो कितने दिन रहेंगे? तीन, तीन अंतरिक्ष यात्री सात दिन रहेंगे, इस बात को ध्यान रखना। और कहां पर रहेंगे? अंतरिक्ष में। अब ये बात चुनौतीपूर्ण है कि वहां चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, हमारा पूरा प्रोजेक्ट है हमारे पास में। लेकिन अब बात ये आती है कि ये जो तीन लोग हैं इनको ट्रेनिंग कौन देगा, ये कौन है, कहाँ से इनको ट्रेंड किया जाएगा, क्या इनके बारे में ज़्यादा विवरण है हमारे पास में, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। बेटा इसको लेके, इसको लेके भारत और रसिया के बीच में, भारत और रूस के बीच में करार हुआ है कि भारत के जो अंतरिक्ष यात्री रहेंगे, स्पेस फ्लाइट्स, उनके लिए उनके लिए जो यात्री रहेंगे उनको जो ट्रेनिंग देने का, यात्रियों को प्रशिक्षण देने का, या थर्मल फिजिशियन जो भी है, सारी उनकी जो समस्या है उनको अंतरिक्ष यात्रियों को ट्रेनिंग देना, उन अंतरिक्ष यात्रियों को खाना खिलाना, जो भी काम करना है वो कौन करेगा? रसिया। ये रसिया की गारंटी है। आप खुद सोचियो कि भारत के पास अभी इतनी व्यवस्थाएं नहीं है कि हम अंतरिक्ष में जाने वाले यात्रियों को ऐसी ट्रेनिंग यहाँ प्रोवाइड कराएं कि वो अंतरिक्ष जैसी स्थितियाँ यहाँ बना दें। ऐसे हमारे पास अभी भी कुछ भी नहीं, हम सिर्फ अभी भी दूसरे कंट्रियों पर निर्भर हैं। फिर आप कहोगे कि सब ये भारत का पूर्णतः कैसे हुआ? देखो, अमेरिका जैसे कंट्री जब भेजते हैं वो भी किसी ना किसी स्पेस एजेंसी या देशों का सहायता लेता है, वो भी रूस की सहायता लेता है। फिर आप कहोगे कि रूस तो उसका कट्टर दुश्मन है, लेकिन बात स्पेस की है, वो धरती पे है, अंतरिक्ष में थोड़ी दुश्मन है, है ना भाई, वो धरती पे है, अंतरिक्ष में दुश्मन नहीं है। तो भारत के यात्रियों को जो स्पेस के अंदर जाएंगे उनको जो ट्रेनिंग देने का काम करेगा वो रसिया करेगा, वो उनको बहुत अच्छे तरीके से ट्रेनिंग करेगा और अच्छी ट्रेनिंग होगी, बहुत लंबे समय तक ट्रेनिंग चलेगी, मतलब अठारह महीने, पंद्रह से अठारह महीने के आसपास उनकी ट्रेनिंग चलेगी। और उसके बाद भारत के बेंगलोर के अंदर भी उनको ट्रेंड किया जाएगा। उनको ऐसे ही मतलब अंतरिक्ष जैसी फीलिंग उनको पृथ्वी पर लानी पड़ेगी, तभी हम उनको कर पाएंगे। उनका साइकोलॉजिकल भी चेक टेस्ट किया जाएगा, मेडिकल भी उनका किया जाएगा, सारे टेस्ट उन लोगों पर किए जाएंगे, सारे टेस्ट, साइकोलॉजिकल, मेंटली, फिजिकली, सारे जो टेस्ट हैं वो सारे के सारे टेस्ट यहाँ पृथ्वी पर करने पड़ेंगे। क्योंकि अब माना कि कोई आदमी अंतरिक्ष में जा रहा है तो मेंटली तो यार सोचता ही है ना वो कि यार मैं कहाँ जा रहा हूँ अंतरिक्ष में, तो कोई दिक्कत नहीं हो जाए, ऐसी समस्याओं से बचने के लिए भी उनका पहले से ही चेकअप किया जाए। चार लोग चुनेंगे अंत में, उनमें से तीन लोगों को ही अंतरिक्ष में भेजा जाएगा, ठीक है। तीन यात्री जो जाएंगे उनको एस्ट्रोनेट बोलते हैं, और ये तीनों के तीनों यात्री, तीन यात्री सात दिन तक वहां रहेंगे। तो ये भारत के लिए बड़ा, बहुत बड़ी बात है कि हम तीन लोगों को अंतरिक्ष में भेजेंगे और वहां अंतरिक्ष के अंदर उन लोगों को रखेंगे। और ये विपरीत परिस्थितियों में आपको पता होना चाहिए कि गगनयान भेजने का सिर्फ इतना सा उद्देश्य है कि भारत भविष्य में अंतरिक्ष के अंदर एक स्पेस स्टेशन बनाने जा रहा है। 2030 में आपको पता होना चाहिए कि 2030 में बेटा भारत अंतरिक्ष में स्पेस स्टेशन बना देगा। स्पेस स्टेशन, स्पेस स्टेशन एक और है क्या साहब? और भी कोई स्पेस स्टेशन है क्या? बिल्कुल, जो छह बड़े कंट्री हैं, इन छह बड़े कंट्रियों ने स्पेस स्टेशन बना रखा है। जैसे विकसित कंट्रियों में जैसे अमेरिका है, रूस है, जापान है, फ्रांस है, और एक कनाडा है और इटालियन जैसे कंट्री, चाइना जैसे कंट्री है, इन छः सात कंट्रियों ने मिलके अंतरिक्ष के अंदर एक स्पेस स्टेशन बना रखा है। ऐसे ही भारत चाह रहा है कि मैं भी अपना खुद का एक स्पेस स्टेशन बनाऊं और वो स्पेस स्टेशन जो हो वो हमारे काम का हो, क्योंकि माना कि भविष्य में, जैसे Poonam Sharma right sir good morning, good morning भाई, शेयर जरूर करना है अपने दोस्तों के पास, और जिन लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया ना वो ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और शेयर ज़रूर करते रहे अपने दोस्तों के पास, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ने चाहिए, तभी मज़ा आएगा। क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन बहुत कम मिलती है जो कि आपके लिए हम पहले से बता रहे हैं कि ये चीज़ इस तरीके से है, तो अपने व्हाट्सअप, Facebook सभी जगह आपको शेयर करना है इसको भाई, है ना, ये चीज़ विशेष ध्यान रहे। तो भारत अंतरिक्ष में स्पेस स्टेशन बनाना चाहता है, स्पेस का स्टेशन, वहां लोगों को रखना चाहता है, तो ऐसे फॉरेन कंट्रियों ने बना रखा है, तो इसीलिए भारत भी जाना बनाना चाहता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। ये लो साहब, ये भारत भी बनाना चाहता है। और गगनयान जब सही सफल होगा तभी तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बना पाएंगे, क्योंकि हमें पता लग जाएगा कि अंतरिक्ष यात्री किस परिस्थिति में रहते, हमें पता लग जाएगा, फिर आराम से हम उनको यहाँ से सिस्टमेटिक करके वहां आसानी से भेज देंगे, हमें कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। तो ये बात भी आपको ध्यान रखना भाई। हाँ, शेयर जरूर करना है, लाइक करना है और चैनल के साथ आपको जुड़ना है, क्योंकि रेगुलर आपके लिए वीडियो आते रहेंगे। ऐसा नहीं कि वीडियो नहीं आएंगे, रेगुलर आपके लिए वीडियो आएंगे। उन वीडियो की सहायता से आपको नॉलेज दी जाएगी, क्योंकि आता सब कुछ है, बस एक जैसे सचिन तेंदुलकर क्रिकेट खेलता है, उसको क्या खेलना नहीं आता था? आता था, लेकिन मैच से पहले प्रैक्टिस करता, क्योंकि बेसिक वो सीखता था कि बेसिक चीज़ें सीखनी है। तो मैंने आपको बता दिया कि इसको भेजने के साथ में ये भी भारत का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन हम स्थापित करेंगे 2030 में, जो विश्व के छः सात छः कंट्रियों ने मिलकर कर रखा है, वो अकेला भारत करने के चक्कर में, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो रसिया जो है ये भारत के अंतरिक्ष यात्रियों को, good morning Lone Singh, good morning, अंतरिक्ष यात्रियों को क्या देगा? ट्रेनिंग देगा। ये रसिया के साथ समझौता हुआ है। और रसिया के बाद ये लोग जो हैं वापस इंडिया आएंगे, तो इंडिया में कहाँ पर? बेंगलोर के अंदर इनको ट्रेनिंग दी जाएगी। ये जो बेंगलोर है, इस बेंगलोर में इनको ट्रेंड किया जाएगा और उसी एडेप्टेशन के हिसाब से इनको यहाँ पर रखा जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब जाएगा कैसे, आएंगे कैसे, वो चीज़ हमें समझनी है। बेसिक चीज़ हम समझ चुके हैं, आने जाने का प्रोजेक्ट भी हम देख लेते हैं। ये देखो, हाँ भाई, आने जाने वाला जो मॉड्यूल है वो आपके सामने है। एक बार आप स्क्रीन पे ध्यान से देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एक बार शेयर करें वीडियो को। भाई जितने ज़्यादा लोगों के पास वीडियो जाएगा ना बेटा, उतना ही ज़्यादा सही रहेगा, है ना, कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाना चाहिए वीडियो, है ना। तो बताइए, आपको एक चीज़ दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे, आपको ये स्क्रीन पे सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं, आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आपके सारे दोस्त पढ़ते हैं। और ये स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, इसको बड़े ध्यान से देखें। क्या आप समझ पा रहे हैं इसको कि आप नहीं समझ पा रहे? कोई बात नहीं, जो भी है आप समझ पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे। यहां पर लिखा हुआ है मेंड मिशन, मैन्ड मिशन मतलब इसमें इसरो का जो गगनयान है इसमें इंसान जाएगा। अब इंसान जाएगा कैसे, आएगा कैसे, वो सारी चीजें एक साथ आपको देखनी है, तरीके से कैसे वो चीजें वापस आएंगी, कैसे जाएगा। तो सबसे पहले तो एक चीज देख लें कि इस मिशन में जो कॉस्ट का अंदाजा है वो है दस हजार करोड़। इसके लिए लागत राशि जो है वो कितनी है मेरे भाई? दस हजार करोड़ रुपए। यहां लिखा हुआ है ना दस हजार करोड़ रुपए। आप सोचो कितना पैसा भारत खर्च कर रहा है हमारे गगनयान मिशन पर। दस हजार करोड़ रुपए का खर्चा इसके अंदर बताया जा रहा है। लॉन्चिंग डेट क्या है? 2022। लॉन्चिंग डेट क्या है? 2022 में ये काम हम करेंगे। और मोदी ने 2018 में ये बात कही थी, जो 15 अगस्त के दिन लाल किले पे कहता है वो बंदा, जो भी कहता है ना भाई साहब। और अगर ऐसा करता है इंडिया, तो अगर इंसान को भेजता है तो पूरे विश्व में चौथा कंट्री होगा, क्योंकि यूएस, रसिया एंड चाइना, क्योंकि भारत से पहले अमेरिका जा चुका है, रसिया जा चुका है और चाइना जो है ये कंट्री अंतरिक्ष में जा चुका है। कैसे जाएगा अब सुनना, ध्यान रखना बेटा। मैंने आपको बता दिया क्रू मॉडल और सर्विस मॉडल दोनों होंगे, उन दोनों को रख दिया जाएगा किसके अंदर? रॉकेट के अंदर। रॉकेट कौन सा है? GSLV mark third left off from Sriharikota. कहां से छोड़ा जाएगा मेरे भाई? श्रीहरिकोटा और सतीश धवन स्पेस सेंटर। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि सार के नाम से जाना जाता है, जो कि आंध्र प्रदेश में। भारत जब भी प्रक्षेपण करता है रॉकेट का, वो श्रीहरिकोटा से ही करता है। आपको ज्यादा कंफ्यूजन वाली बात बिल्कुल नहीं है कि भारत जब भी परीक्षण करेगा तो वो श्रीहरिकोटा से ही करेगा। और ध्यान रखना 16 मिनट में लो अर्थ ऑर्बिट में ये पहुंच जाएगा। श्रीहरिकोटा से लेके, ध्यान से सुनना बेटा, श्रीहरिकोटा से लेके ये अंतरिक्ष की जो ऑर्बिट है, स्पेस जो है, इसमें जाने में सिर्फ और सिर्फ कितने मिनट लेगा? 16 ही मिनट लेगा। 16 मिनट में ये कहां पहुंच जाएगा? अंतरिक्ष में पहुंच जाएगा। और रॉकेट अलग हो जाएगा। मैं पहले भी बता चुका हूं, रॉकेट के जो चरण होते हैं, जैसे पहले चरण का ईंधन खत्म होगा, पहला रॉकेट हट जाएगा, पहला चरण दूर हो जाएगा, दूसरे चरण का होगा, दूसरा चरण दूर हो जाएगा, और अंत में जो तीसरा चरण होगा वो भी दूर हो जाएगा। और इसके अंदर जो ऑर्बिटल मॉड्यूल रखा हुआ है, ये ऑर्बिटल मॉड्यूल जो है बेटा वो स्पेस में आ जाएगा। ये जो येलो कलर की आपको ये दिख रही है, ये सोलर प्लेट है बेटा। ये क्या है? सोलर प्लेट है। इस बात को ध्यान रखना, जो ऊर्जा देती है, ये सोलर प्लेट है जो कि इसको काम करने में मदद करती है। अच्छा हाँ भाई, किसी को कुछ पूछना तुरंत पूछना भाई। ये ऑर्बिटल मॉड्यूल अलग हो गया किससे? रॉकेट से। रॉकेट से ऑर्बिटल मॉड्यूल क्या है? बिल्कुल अलग हो चुका है। अब बेटा कितने दिन रहेगा? पांच से सात दिन स्पेस में रहेंगे आराम से। ये चक्कर लगाते रहेंगे पृथ्वी के, पांच से सात दिन तक लगातार चक्कर लगाएंगे और आराम से घूमते रहेंगे, इनको कोई समस्या बिल्कुल भी नहीं आएगी। अब इनका जो एक चक्कर है वो नब्बे मिनट में पूरा होगा, तो दिन भर में पृथ्वी के पंद्रह से सोलह चक्कर, सोलह से अठारह चक्कर दिन भर में काट देंगे।
भाई एक चक्कर 90 मिनट में पूरा करेंगे तो आप देख लो एक दिन में 16 से 18 चक्कर दिन भर में काट देंगे, कोई दिक्कत इनको नहीं आएगी। अच्छा फिर क्या होगा, अब जैसे पांच से सात दिन खत्म होंगे तो रीओरिएंटेशन, इसको अपना डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी, मॉड्यूल चेंज डायरेक्शन। इसको मॉड्यूल जो डायरेक्शन में था, अभी किस डायरेक्शन में था, ये जो अभी यहां पर देखो, यहां पर क्रू मॉड्यूल जो है आगे है और सर्विस मॉड्यूल कहां है, पीछे। इस स्थिति में क्या होगा, डायरेक्शन चेंज होगी मेरे भाई, और सर्विस मॉडल आगे आएगा और क्रू मॉडल कहां रहेगा, पीछे की ओर, पीछे चेंज होगा। अच्छा, जैसे ही चेंज होगा तो डीबूस्ट होगा। इसके बाद क्या होता है मेरे भाई, क्रू मॉड्यूल और सर्विस मॉड्यूल अलग-अलग होते हैं। इस स्थिति में देखो separation crew and service module, क्योंकि अब इंसान को हमें वापस कहां लाना है, धरती पे लाना है। यहां तक तो चलो अंतरिक्ष था साहब, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, ये स्पेस में रह लिया, लेकिन अब हमें इसको कहां लाना है, वापस पृथ्वी पे लाना है। उद्देश्य तो हमारा यही है कि हम इसको कहां लाएं, पृथ्वी पे लाएं। पृथ्वी पे लाना हमारा उद्देश्य है, तो हम क्या करेंगे, सर्विस मॉड्यूल और क्रू मॉड्यूल को सेपरेट करें। सेपरेट करना जरूरी है, क्योंकि सेपरेट नहीं होगा तो सर्विस मॉड्यूल क्या देगा इसको, चालक इसको सारी जो पहले जो काम पहले कर रहा था, जैसे उसके अंदर फ्यूल था, ऊर्जा करने का जो भी काम कर रहा था, वो उसको अब देगा, अब उसकी हमें जरूरत नहीं है। तो हमने क्या किया, separation of crew and service module, दोनों को क्या कर दिया, सेपरेट सेपरेट कर दिया। अब सेपरेट किया, एरो ब्रेकिंग सिस्टम आ गया, क्योंकि जब वायु के अंदर आएगा तो वहां बिल्कुल ही ऐसे मान के चलो हाई थी और नीचे आया तो वो आ गया एयर ब्रेकिंग। इसके बाद बेटा पैरासूट डेवलपमेंट, आपको ध्यान होना चाहिए, पता भी होना चाहिए, चीज ध्यान रखना कि भारत ने क्रू मॉड्यूल के अंदर दो पैरासूट का प्रयोग किया है। दो भारत ने पैरासूट लगाए हैं। अच्छा, एक पैरासूट लगा दे तो क्या दिक्कत थी, दो पैरासूट क्यों लगाए? माना कि एक पैरासूट गलती से नहीं खुला तो दूसरा खुल जाएगा, तो दो पैरासूट भारत ने लगाए और जब दोनों पैरासूट वहां ओपन होंगे, जैसे ही ये पैरासूट ओपन हो गए, ओपन होंगे, तब इस समय इस जब ये नीचे आ रहा था, ये नीचे आ रहा था, उस समय इसका जो वेग था ना मेरे भाई, वो बहुत जबरदस्त था। इसका वेग था 216 मीटर प्रति सेकंड, इसका वेग था 216 मीटर प्रति सेकंड। अब इतने वेग से हम नीचे नहीं ला सकते इसको, तो हमने क्या किया, इसके वेग को भी हमें करना कम करना पड़ेगा और 11 मीटर प्रति सेकंड के आसपास इसका वेग लाना पड़ेगा। 11 मीटर प्रति सेकंड के आसपास इसका वेग लाएंगे और दोनों पैरासूट खुलेंगे, दोनों में से एक खुल जाएगा, एक खराब हुआ तो दूसरा खुलेगा ही, एक में दो में से एक जरूर खुलेगा। लो अर्थ ऑर्बिट क्या है, किरण लांबा। लो अर्थ ऑर्बिट क्या है, अभी ऑर्बिट पे चर्चा करेंगे। लो अर्थ ऑर्बिट उसे कहते हैं जो चार चार सौ किलोमीटर वाली जो कक्षा होती है उसे लो अर्थ ऑर्बिट बोलते हैं। ठीक है भाई, ये बात क्लियर हो गई कि जो एक रेंज दी हुई है, अभी चर्चा कर लेंगे थोड़ा सा उसको लेके, अभी एक बार से देखें।
अब मेरे भाई ये यहाँ से आएगा, जब ये यहाँ से आएगा तो एक पैराशूट खुले एक मत खुले, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ वेग इतना था, वेग इतना करना है, और जैसे ही splash down at Arabian Sea of Gujarat, जो अरब सागर है उसके अंदर इनको पानी के अंदर उतार दिया जाएगा आसानी से, और फिर इनको वहाँ से अंतरिक्ष यात्रियों को वहाँ से इनको रिकवर कर लिया जाएगा। और रिकवर करने के लिए कितने टाइम का लगेगा, 15 से 20 मिनट का जो क्रू को रिकवर करने में जो टाइम लगेगा वो 15 से 20 मिनट ही लगेगा, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। और इस टाइम ड्यूरेशन में हम उनको रिकवर कर लें। अब इस ये पूरे तामझाम हमें करने पड़ेंगे कि वेग को कैसे कंट्रोल, स्प्लैश डाउन जो समुद्र के अंदर जो पैरासूट को उतारा जाता है उसको बोला जाता है, इस बात को भी आप ध्यान रखना। तो इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसको भेजने से लेके लाने तक में एक टेस्ट और भारत ने किया है। ये तो एक मैंने बता दिया कि साहब हो गया, अगर माना कि कुछ ऐसा ना हो, भगवान ऐसा ना करे कि ऐसा हो, बहुत सब कुछ अच्छा चलना चाहिए जीवन में। जैसे अमेरिका से जब वो आई थी, कौन, हमारी कल्पना चावला जब आई थी तो हमारे यहाँ से नहीं गई थी, लेकिन गई तो हमारी ही तो थी। ऐसे ही तो भारत में इसलिए तो अंतरिक्ष यान गगनयान को लाएं कि इंसानों को भेजो, क्योंकि भारत के जो लोग हैं जो अंतरिक्ष में जाना चाहते हैं वो देश बदल लेते हैं यार। बताओ आप, कल्पना चावला वहाँ चली गई थी, सुनीता विलियम चले गई थी। अब हम भी जाना चाहते हैं, जैसे आप लोग हैं, अब सभी लोग जाना चाहेंगे, जितने भी लाइव जुड़े हुए हैं इन सारे लोगों को वहाँ जाना है। जैसे संदीप कौर है, पूनम शर्मा है, सब जाएंगे भाई, किरण लांबा, इनको जाना है तो फिर कैसे जाएंगे, यहीं से तो जाएंगे भारत से, तो भेजने के लिए इनको भेजा जाता है। ठीक है मेरे भाई, इस बात को आप अच्छे से ध्यान रखना कि साहब क्यों भेजा जाता है। तो ये चीज़ है। अब साहब वहां जो अंतरिक्ष यात्री जा रहे हैं उनको क्या तो खाने में देंगे, क्या खाने में देंगे, अब की बार भारत क्या देगा खाने में। दूसरा, वो कैसे वहां उनको झेल पाएंगे, कहाँ उनको खाना कहाँ से बनाया गया है, ये बहुत बड़ी बड़ी बात है। तो ये चीज़ को ध्यान रखना। अगर गगनयान प्रोजेक्ट भारत का सही सलामत अगर अंतरिक्ष में पहुंचता है और वापस आता है तो विश्व में भारत चौथा कंट्री होगा जो बहुत तरीके से ये काम कर पाया हो। चलो ठीक है बेटा, आगे की अपन बात करते हैं। अब इसके अंदर दो तीन जो है, एक सबसे अच्छा टेस्ट है पेड एबोर्ट परीक्षण, इसको समझना। पेड एबोर्ट परीक्षण, ये जो पेड एबोर्ट परीक्षण है ये क्या है, इसको ध्यान सुनना कि पेड एबोर्ट परीक्षण क्या है। ये भारत कर चुका है पेड एबोर्ट परीक्षण, पीएटी जिसे बोला जाता है, pad abort test, PAT, pad abort test. ये जो परीक्षण है ये क्या है मेरे भाई, माना कि ऐसा हो गया, ये क्या करता है कि एक तो होता है रॉकेट, और एक होता है रॉकेट के साथ में हमने गगनयान को जोड़ा है, तो अपन तो डायरेक्ट बेसिक ही समझ लेते हैं कि गगनयान, हमारे जो गगनयान के अंदर दो मॉड्यूल हैं, एक सर्विस मॉड्यूल और एक क्रू मॉड्यूल। देखो आप समझो, अगर माना कि हमें ऐसा लगा कि ये विफल हो सकता है, भाई हमें लगा कि ये विफल हो सकता है, कि इसमें दिक्कत हो सकती है, तो हम क्या करेंगे मेरे भाई, इस रॉकेट से इस गगनयान को सेपरेट कर देंगे, सेपरेट कर देंगे। अगर हम रॉकेट से गगनयान को सेपरेट करने में सक्षम रहे तो कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं भी रहे तो हम क्रू जो मॉडल है इसको अलग कर देंगे। मतलब कुल मिला के बात यह है कि जो हमारे अंतरिक्ष यात्री हैं इनको हम कुछ नहीं होने देंगे। पेट अबोर्ट टेस्ट का परीक्षण क्या है, ये कर लिया है भारत ने। सीधा सा है कि जब हम मिशन को लॉन्च करेंगे तब यदि हमें विफलता का डर लगा तो हमारे अंतरिक्ष यात्रियों को हम रॉकेट से अलग करके चालक दल को अलग कर लेंगे और हमारे अंतरिक्ष यात्रियों को हम सुरक्षित उतार लेंगे। हमें उनके साथ कोई कतई जो हुआ है वो बिल्कुल नहीं होने देना है, उनको आसानी से हम साइड में सेपरेट कर लेंगे कि कोई दिक्कत नहीं, आप सुरक्षित आसानी से आ सकते। इस बात को आप ध्यान रखना। ये सबसे बड़ी बात है कि भारत ने बचाने के लिए भी पूरे तामझाम कर लिए हैं और ये काम भी भारत ने कर लिया। अब बात आती है, अब ये क्वेश्चन आया कि लो अर्थ ऑर्बिट क्या है, कि ये जैसे पृथ्वी है, भी देखो ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी से ऊपर कक्षाएं है ना, ऐसे अंतरिक्ष को चार भागों में डिवाइड किया गया है, जैसे 400 किलोमीटर, 900 किलोमीटर, 20,200 किलोमीटर, सॉरी 20,200 किलोमीटर और 36,000 किलोमीटर। ये जैसे इसको नाम दिया गया, ये 900 हो गया, जैसे इसे कहते हैं high earth orbit, medium earth orbit, और इसको कहते हैं लो अर्थ ऑर्बिट और नियर अर्थ ऑर्बिट। ये ध्यान रखना, ये जो अभी हमारा जो गगनयान जा रहा है इसके अंदर कुछ चीज़ें अभी आइडेंटिफाई नहीं है कि जैसे आप देखते हैं तो कभी इसरो कहता है कि हम 300 से 400 किलोमीटर वाली ऑर्बिट में छोड़ेंगे, कभी इसरो कहता है कि 400 से लेके 450 वाली कक्षा में छोड़ेंगे। अभी इस चीज़ को लेके मंथन चल रहा है, तो किसी में भी छोड़े, अगर देखो इसमें छोड़ा गया तो ये जाएगा सीधा ही लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर। किसके अंदर जाएगा? लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर। और अगर तीन चार सौ से नीचे की बात करी, मतलब 400 से नीचे, तो जाएगा नियर अर्थ ऑर्बिट के अंदर। ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। तो ये जो ऑर्बिट है इसको बोलते हैं लो अर्थ ऑर्बिट, ठीक है भाई। क्लियर होगी कि पृथ्वी के नजदीक वाली कक्षाएं जो होती हैं, जो उनको लेके हम लो अर्थ ऑर्बिट बोला जाता है, ठीक है भाई। आगे चलते हैं, राज यादव आगे।
अब बात ये आती है कि अंतरिक्ष यात्री जो हैं इनको अब की बार खाने में भारत क्या दे रहा है या खाना किसने बनाया। तो ध्यान से सुनना, इनको खाना बनाने के लिए डिफेंस फूड रिसर्च लेबोरेटरी, ये है मैसूर के अंदर। ये कहां पर है मेरे भाई? मैसूर के अंदर है। इसने अंतरिक्ष यात्रियों का जो भोजन है, कि अंतरिक्ष यात्री जो हैं, ये जो अंतरिक्ष यात्री हैं, इनका जो भोजन जो तैयार किया है वो डिफेंस रिसर्च फूड लेबोरेटरी ने किया है। ये कि डीआरडीओ के अंदर एक संस्था है जो अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन तैयार करेगी। और दो साल से अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन तैयार किया गया है और अब की बार जो भारत अंतरिक्ष यात्रियों को भोजन दे रहा है वो इंसानों को बहुत कम धरती पे ही ये मान के चलो कि कम ही लोगों को मिलता है। तो जिसके अंदर मैं नाम बता रहा हूँ, चिकन, इनको क्या मिलेगा खाने के लिए? चिकन। दूसरा बिरयानी, बिरयानी भी इनको खाने को लिए दी जाएगी और अचार भी इनको खाने के लिए दिया जाएगा। ये जो भोजन के रूप में अब की बार भारत जो चेंज कर रहा है और दो साल से सिर्फ भारत इसको फूड ही बना रहा है कि खानों में कौन सा फूड देंगे, तो चिकन बिरयानी, खींचड़ा जैसे खींचड़ा जैसे भोजन इनको दिए जाएंगे और ये आसानी से अंतरिक्ष में रह सके। तो अब की बार जो फूड में जो स्पेशलाइजेशन लाया है वो भारत ही लाया, जैसे बिरयानी खिलाएगा आपको, कितनी बड़ी बात होगी, बिरयानी खाओ वहाँ। अचार, अचार तो साहब हम धरती पे नहीं खाते, वहाँ खाएंगे क्या, है ना। तो ऐसी चीज़ें भी आपको वहाँ खाने को मिलेंगी। तो कौन कौन लोग इच्छुक हैं जाने के लिए बताइए। वैसे वहाँ सेलेक्ट कर लिए गए हैं कि मैं कह रहे, मेरे कहने से वहाँ तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो सकता है ना, कि मैं तुमसे कह दूं कि चलो तुम्हें खिलवा देता हूँ, तो ऐसा बिल्कुल भी ठीक है मेरे भाई, इस चीज़ को बड़े ध्यान रखना। तो बिरयानी विरयानी खानी हो तो अंतरिक्ष के लिए अगली बार तैयार रहना कि अपन अंतरिक्ष में चलेंगे और वहाँ अपन बिरयानी विरयानी खाएंगे। और सुनना, इस defence research development, defence food research laboratory की जब बात आई तो ध्यान रखना इसके अंदर, इस गगनयान में एक तो हेल भी सम्मिलित है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भी सम्मिलित है, इसरो भी इसके अंदर सम्मिलित है और डीआरडीओ भी इसके अंदर सम्मिलित है। ये सारे लोग इसके अंदर सम्मिलित हैं कि साहब इंसान को वहां भेजेंगे और बढ़िया तरीके से हम सारी संस्थाएं जो है भारत ने पूरे अपने तामझाम लगा दिए हैं कि अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में सुरक्षित भेजें। ठीक है मेरे भाई, पूरे तामझाम लगा देंगे, बड़े स्तर से हम सारी चीजें करेंगे और एक बड़ा ही काम होगा। आप सोचो ऐसा जब होगा, आप बिरयानी खाने अंतरिक्ष में जाएं, कितनी बड़ी बात होगी। जब जैसे हमारा धरती पर मन हो गया कि यार आज है ना अंतरिक्ष में घूमने चलते हैं, तो जब स्थितियां सही हो जाएंगी, अभी तो हम टेस्ट कर रहे हैं, ट्रायल टेस्ट चल रहा है, इसके बाद जब हम खुद ही जाएंगे घूमा करेंगे, जैसे अभी हनीमून मनाने कहाँ जाते हैं, जैसे वैष्णो, अच्छा कुछ लोग तो वैष्णो देवी पे हनीमून मनाने जाते हैं, समस्या यही तो है। और फिर कहते हैं कि यार ये हो गया, ये हो गया, अरे होगा क्यों नहीं यार, तुम उल्टी काम करते रहते हो, ठीक है, तो ऐसे फिर हम अंतरिक्ष में हमारे लिए बहुत सारी सुविधाएं प्रदान की जाएंगी, तो चिकन बिरयानी, अचार जैसी चीज़ें हमें वहाँ खाने को मिलेंगी, जो कि इस पे डिफेंस फूड रिसर्च लेबोरेटरी जो मैसूर है वहाँ के द्वारा भोजन तैयार किया गया और दो साल से इस पर बहुत बड़ा काम चल रहा है। ठीक है मेरे भाई, चलो आगे अपन बात करते हैं। तो बात यह है कि ये जो मिशन है we are Lalithambika, we are Lalithambika, ये एक महिला है, इस महिला के द्वारा इसका पूरे प्रोजेक्ट को ध्यान रखा जाएगा। ये इसरो की साइंटिस्ट है, इसरो वैज्ञानिक। कहाँ की है भाई ये? इसरो वैज्ञानिक है और इसी के हाथों में पूरा प्रोजेक्ट था। आपको पता होना चाहिए कि चंद्रयान टू जो था, आपको पता होना चाहिए भाई कि चंद्रयान टू जो था वो किसके हाथ में था? चंद्रयान टू, चंद्रयान टू की जब मैं बात करूं तो चंद्रयान टू रितु करिधाल और विनीता मुथैया के हाथों में जाके संपन्न हुआ था। ये बात आपको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान में रखना। अब बात ये आती है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है इसने ऐसा क्या, मतलब इसका क्या योगदान है, तो इसने एक कवच बनाया है जो अंतरिक्ष यात्री वहां पर बैठ के जाएंगे कि उनके ऊपर रेडिएशन से, जो विकिरण से क्या प्रभाव पड़ता है, उनकी बॉडी में क्या परिवर्तन आते हैं, उनको फूड जैसी समस्याओं में कोई समस्या तो नहीं आती, इन सारी चीज़ों को कौन संभालेगा? हेल संभालेगा। कि ये हेल ने काम किया कि रेडिएशन से बचाने के लिए, क्योंकि वहाँ पर स्पेस के अंदर बहुत सारी चीज़ें, वहाँ एक तो ग्रेविटी नहीं है, वहाँ समस्या तो ये है ना कि खड़े कैसे रहेंगे, बैठेंगे कैसे, तो वो सारी चीज़ें। अब आती है पानी पीने की बात, ये ध्यान रखना, ये थोड़ा सा पहलू जो है बड़ा आपको ऐसा लगेगा कि यार साहब ये पानी पीने की बात में क्या कह रहे हैं। भोजन में मैंने बता दिया पानी के लिए, लेकिन आपको पता है कि स्पेस में इतना पानी नहीं ले जा सकते, इसीलिए वहाँ पर क्या होता है, यूरिनेट फिल्टर होता है। यूरिनेट जो फिल्टर होगा उसी को आपको पिलाया जाएगा। ये थोड़ी सी एक अलग बात हो जाती है कि यूरिनेट को फिल्टर करके आपको पिला दिया जाएगा। वो अंतरिक्ष यात्री को पहले से ही उनको ट्रेनिंग इस चीज़ की दे दें, जो आपको ट्रेनिंग दी जाती है, जैसे रसिया भारत के जो यात्रियों को ट्रेनिंग दिया वो इसी चीज़ की तो दिया कि साहब आपको कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें करनी है। तो ये भारत के लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है यार। और आप सबसे बड़ी बात कि इतना बड़ा मिशन और उसकी जिम्मेदारी ललितांबा को दी गई, तांबिका को। यही तो विश्वास है हमारा कि हम कितना विश्वास कर पाते हैं, और ये बहुत बड़ा विश्वास होता है कि इतना विश्वास एक महिला के ऊपर। अब आधे लोग कहेंगे साहब ये नाम से तो पुरुष सी लग रहा है, तो मैं लिख देता हूँ महिला, क्योंकि आधे लोगों को तो पुरुष और महिला में विभेद ही नहीं दिख रहा। और आजकल तो नाम भी खैर ऐसे ही होते हैं कि पता नहीं चलता कि ये क्या कह रहे हैं।
भूपेंद्र, ठीक है भाई, ये बात है, इस चीज़ को आप अच्छे से ध्यान रखना। तो ये भारत का जो मिशन है वो गगनयान है और इसके अंदर ये जो इसका आप देख रहे हैं कि उपलब्धि है, ऐसा है देखो, ये मैंने आपको पहले बता चुका, देखो तीन लोग दिख रहे हैं आपको बैठे हुए, ये है क्रू मॉड्यूल, ये जो है बेटा ये है क्रू मॉड्यूल, ये जो आपको दिख रहा है ये है क्रू मॉड्यूल, और ये जो नीचे वाला है ये है सर्विस मॉड्यूल, और ये है सोलर प्लेट। ये हमारा इसरो का मिशन है और क्रू मॉड्यूल के अंदर तीन इंसान बैठे हुए हैं आपको दिखाई दे रहे हैं। सर्विस मॉड्यूल जैसे इसको ऊर्जा जैसे फ्यूल वगैरह की सारी प्रोड्यूसिंग जो करेगा वो कौन करेगा, ये सर्विस मॉड्यूल करेगा। सोलर पैनल जो है ये उनको ऊर्जा देता है, जैसे सौर ऊर्जा से प्राप्त करेगा सूर्य से, ये सारे काम ये करेगा। ये प्रोजेक्ट किसका है मेरे भाई, इसरो का है। और ये कब संपन्न होगा, 2022 में। 2022 में करने का हमारा पूरा प्लान है और 2018 से इसमें हमने पूरे के पूरे तामझाम जोड़ दिए हैं कि सर हम ऐसा करके दिखाएंगे, पूरी दुनिया में हम ऐसा करेंगे। और गगनयान जो इंसान को भेजेगा भारत, जिसमें किसी एनिमल का कोई ट्रायल नहीं होगा। अब की बार एक महिला रोबोट है व्योम मित्रा, उसके साथ इसको भेजा जाएगा, उस पर ही ट्रायल होगा। दो ट्रायल होंगे जिसके अंदर सर्विस मॉड्यूल होगा, क्रू मॉड्यूल बिल्कुल भी नहीं होगा। और तीसरा जो होगा तो सीधी सीधी बात है कि गगनयान जो है उसका एक ही उद्देश्य है कि अंतरिक्ष में भारतीयों को भेजना, जिसके अंदर ये इतिहास में सबसे बड़ी बात है कि भारत जब भेज रहा है तो इंसान भी भारत के और रॉक सब कुछ भारत का, तामझाम भी भारत के, रॉकेट भी भारत का और इंसान भी भारत का और अंतरिक्ष भी भारत का। और इतिहास में अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा कदम होगा कि भारत भी कहाँ आया, गगन में। अब हम भी होंगे गगन में, इसलिए इसको नाम दिया गया गगनयान। तो I hope, मैं आशा करता हूं कि आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने सारे दोस्तों के पास इस वीडियो को भेजना है। तब तक के लिए अभी मैं इजाज़त चाहता हूं, अभी मैं चलता हूं। धन्यवाद, thank you दोस्तों।